स्टार मेकर सिंगिंग के लिए लोग माइक्रोफोन को लेकर बहुत कन्फ्यूज रहते हैं कौन सा माइक लूँ, माइक के साथ फेंटम पवर लूँ या साउंड कार्ड ये वाला अच्छा रहेगा या वो वाला तो ऐसे बहुत सारे सवाल होते हैं ऐसे बहुत सारे कमेंट्स हमारे पास भी आते हैं तो इस वीडियो में हम माइक और माइक कॉमबो के बारे में ही बात करने वाले हैं कौन सा माइक ले और उसके साथ क्या ले जिसमें हम आपको 5000 के अंदर के बजट के माइक कॉम्बोस के बारे में बताएंगे कुछ माइक कॉम्बोस हैं और कुछ कॉम्बोस हम बनाएंगे तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से अंड तक पूरा देखिएगा तब ही आपको कुछ बेनिफिट मिल पाएगा तो आईए इस म्यूजिकल जर्नी को साथ में शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट आरके और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल कांसेन म्यूजिकल बाबा तो सबसे पहले बात करते हैं माइक और V8 साउंड कार्ड के कॉम्बो की तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि आनलाइन प्राइज उपर नीचे होते ही रहते हैं तो जो प्राइज मैं इस वीडियो में बताऊंगा वो प्राइज 200 या 400 रुपे उपर नीचे हो सकता है इसमें पहला कॉम्बो है सेल प्लस का इसमें आपको माइक और V8 साउंड कार्ड एक साथ मिल जाता है और बाकी सारी एकसेसरीज भी मिल जाती है ये सबसे सस्ता माइक और V8 साउंड का कॉम्बो है जिसका प्राइज अभी 1800 रुपे है दूसरा माइक कॉंबो है डिजी मूर कंपनी का इस कॉंबो में आपको माइक और V8 साउंड कार्ड भी मिल जाता है और बाकी सारी एक्सेसरीज भी मिल जाती है ये माइक कॉंबो आपको ओन लाइन 3200 रुपे के आसपास में मिल जाएगा आपको एक बात और बता दू के इन सभी जादतर कॉंबो में माइक जो होता है वो BM800 माइक ही होता है इसी में तीसरा माइक कॉंबो है सेजो कंपनी का इस कॉंबो में भी आपको माइक और V8 साउंड कार्ड मिलता है और साथ में काफी सारी एक्सेसरीज मिल जाती है इस कॉम्बो का online price है 3100 रुपे इसी में 4 माइक कॉम्बो है जिजू का कमपनी का इस माइक कॉम्बो में भी आपको माइक मिल जाता है और V8 साउंड कार्ट मिलता है जिसके साथ काफी सारी accessories मिलती है अभी online इस माइक कॉम्बो का price है 2900 रुपे अभी तक आपने जितने भी माइक कॉंबोस देखे हैं, उन सभी माइक कॉंबोस में जादा तर BM800 माइक ही आपको मिलेगा. अब चलते हैं BM800 से उपर के लेवल के माइक कॉंबो की तरफ. इसी में पांचवा माइक कॉंबो है Sezo Company का. इस माइक कॉंबो में आपको माइक मिल जा जो कॉंबो के रूप में तो हमें नहीं मिलता लेकिन हम इसका कॉंबो बना सकते हैं. इसमें हम माउनो के AU03 कंडेंसर माइक्रोफोन के साथ V8 साउंड का कॉंबो बना सकते हैं. इस माइक कॉंबो में आपको एक मिडिल रिंज का माइक्रोफोन मिल जाता है, V8 साउंड कार् अब बात करते हैं माइक और फेंटम पॉवर के कॉंबो की इस कॉंबो के अंदर आप पहला कॉंबो बना सकते हैं BM800 माइक के साथ फेंटम पॉवर सप्लाई का ये कॉंबो आपको ऑनलाइन 3300 पे के प्राइस रेंज के अंदर मिल जाएगा और जैसा कि आप जानते ही होंगे कि कंडेंसर माइक को पर्फेक्टली वर्क करने के लिए 48 वाल्ट की फेंटम पॉवर की जरूरत होती है तो फेंटम पॉवर सप्लाई यूज करने से माइक अपना बेस्ट रिजल्ट दे पाता है इसी केटेगरी में दूसरा माइक कॉंबो है माउनो AU03 कंडेंसर माइक के साथ फेंटम पॉवर सप्लाई कॉंबो इस कॉम्बो में आपको phantom power मिल जाती है, mic मिल जाता है और उसके साथ की accessories मिल जाती हैं ये कॉम्बो आपको 4,300 रुपे के price range के अंदर मिल जाएगा इसी केटेगरी में तीसरा mic कॉम्बो आता है audio array AMC2 condenser microphone के साथ phantom power का कॉम्बो इस mic कॉम्बो में आपको मिल जाता है एक middle range का अच्छा microphone वो भी accessories के साथ और with phantom power ये वाला mic कॉम्बो आपको 5,000 रुपे की price range के अंदर मिल जाएगा इसी केटेगरी में next mic कॉम्बो है extreme acoustic C01 condenser microphone के साथ phantom power का कॉम्बो इस mic कॉम्बो में भी आपको एक middle range का अच्छा microphone मिल जाता है वो भी accessories के साथ और वो भी phantom power के साथ ये mic कॉम्बो भी आपको 5,000 रुपे की price range के अंदर-अंदर मिल जाएगा इस केटेगरी में मैंने आपको जितने भी microphones बताएं हैं वो सारे middle range के हैं BM800 को छोड़कर तो जिस तरह इन microphone के साथ phantom power का कॉम्बो बना है उसी तरह इन microphone के साथ आप V8 sound card के साथ भी इनका कॉम्बो बना सकते हैं और आपको price भी बिल्कुल same ही पड़ेगा चाहे आप V8 sound card यूज़ करें चाहे phantom power यूज़ करें अब बात करते हैं माईक और sound mixer के कॉम्बो की तो 5000 रुपे के budget के अंदर हमारे पास इस category में बहुत जादा option available नहीं होते हैं इसमें आप simply BM800 माईक के साथ में एक two channel mixer का कॉम्बो बना सकते हैं माईक आपको 1500-2000 रुपे के बीच में मिल जाएगा और mixer आपको 3000-3000 रुपे के बीच में मिल जाएगा तो 5000 रुपे की price range के अंदर अंदर आपका ये कॉम्बो तयार हो जाएगा और माईक और mixer के इस कॉम्बो की quality माईक और V8 sound card और माईक और phantom power के कॉम्बो की quality से जादा अच्छी होती है अब बात करते हैं माईक और आडियो इंटरफेस के कॉम्बो की 5000 रुपे के बजट के अंदर हमारे पास इसमें भी जादा option अविलेबल नहीं होते हैं इसमें आपको एक बना-बनाया कॉम्बो अविलेबल है जो है राइट कंपनी का इसमें आपको राइट कंपनी का WR800 माइक मिल जाता है जिसकी quality BM800 माइक के बराबर होती है और मिल जाता है राइट कंपनी का ही ऑडियो इंतरफेस जिसके साथ आपको राइट कंपनी की ही अक्सेसरीच भी मिल जाती है इस combo में एक low range का mic है और एक low range का audio interface है ये combo आपको online 5000 रुपे के अंदर अंदर में मिल जाएगा तो ये हैं वो low range और middle range के mic combos जो आप star maker पर singing करने के लिए use कर सकते हैं मैंने पूरी कोशिच की है कि आपको variety of combos के बारे में बता सकूँ जिससे आप दुबारा से confused ना हो जाएं तो आप भी अपनी star maker singing के लिए इन में से कोई भी एक combo choose कर सकते हैं और उसे star maker singing के लिए use कर सकते हैं आपकी आवाज और singing style के हिसाब से कौन सा mic लेना चाहिए और mic के साथ sound card, phantom power, mixer या audio interface लेना चाहिए और star maker के साथ इन सारे mic combos की settings कैसे करेंगे और साथ ही साथ आपकी आवाज और गाने की requirement के हिसाब से sound effect settings कैसे करेंगे अगर आप ये सारी चीजे सीखना चाहते हैं तो singing के साथ साथ हमारी online music class में हम ये सारी चीजे भी सिखाते हैं अगर आप भी इन सब basics को मज़े से easily और systematic way में master करना चाहते हैं तो आप हमारे online singing curriculum को join कर सकते हैं यानि कि हमारी music class को join कर सकते हैं आप सिर्फ वाट्सअप नंबर पर मैसेज कीजिए आपको कैरिकुलम की डिटेल मिल जाएंगी तो आईए इस मुजिकल जन्री को साथ में शुरू करते हैं इस वीडियो में फिलाल इतना ही मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में तब तक यूही गाते रहिए मुस्कुराते रहिए खुश रहिए स्वस्त रहिए अब आपके दोस्ट आरके को इजाज़त दीजिए जय हिंद वंदे मातरम